नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News.
Deenbandhu Chhoturam विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय मुरथल की ऑनलाइन परीक्षा में अगर 10 सेकंड के लिए भी कैमरा बंद हुआ तो बन जाएगा विद्यार्थी का यूएमसी। विश्वविद्यालय ऑनलाइन परीक्षा में नकल रोकने के लिए कड़े नियम लागू करेगी। विश्वविद्यालय की ऑनलाइन परीक्षा 18 अक्टूबर से प्रारंभ हो रही है। ऑनलाइन परीक्षा को लेकर विश्वविद्यालय ने सभी प्रबंध कर लिए हैं। ऑनलाइन परीक्षा में नकल रोकने के लिए विश्वविद्यालय ने कड़े नियम लागू किए हैं ताकि परीक्षा का आयोजन सरल व पारदर्शी ढंग से किया जा सके। लगभग तीन हजार विद्यार्थी विभिन्न पाठ्यक्रम की ऑनलाइन परीक्षा देंगे। विश्वविद्यालय ने अपने अंतिम वर्ष के छात्रों के लिए होने वाली ऑनलाइन परीक्षा के लिए एक खास योजना तैयार की, जिसमें नकल की संभावना न के बराबर होगी। काफी कसमकस के बाद बड़ौदा उपचुनाव के लिए कांग्रेस ने टिकट फाइनल कर दी है। गांव रढ़ाना, तहसील गोहाना के रहने वाले इंदुराज पर कांग्रेस ने भरोसा जताया है। वहीं कुमारी शैलजा ने इंदुराज नरवाल के नाम की घोषणा की है। बता दें कि टिकट वितरण में पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा की पहली पसंद कपूर नरवाल थे। वहीं कुमारी शैलजा और सुरजेवाला श्रीकृष्ण हुड्डा के परिवार को टिकट देने के पक्ष में थे। नेतृत्व ने दोनों गुटों को दरकिनार करते हुए इंदुराज नरवाल को टिकट दे दिया है। विकास के नाम पर सरकारी पैसा पानी की तरह बहाया जा रहा, लेकिन उसका पूरा फायदा आम लोगों को नहीं मिल पा रहा। अधिकारियों की ठेकेदार से मिलीभगत और जवाबदेही की कमी के कारण लोगों को उसकी सुविधा तो नहीं मिलती, बल्कि नई समस्या खड़ी हो जाती है। बहादुरगढ़ स्थित बादली रोड पर अंबेडकर स्टेडियम के सामने सड़क किनारे एक साथ तीन तीन तरह के खंभे लगे हैं और उन पर स्ट्रीट लाइटें लगी हैं। पहले से लगे खंभों पर लाइटें लगाने की बजाय नए खंभे क्यों लगाए गए, यह बड़ा सवाल है। हालांकि अधिकारियों द्वारा इस मामले पर कोई भी जवाब नहीं दिया जा रहा। जी हाँ, शहर में विकास के नाम पर जनता के गाड़ी खून पसीने की कमाई को दोनों हाथों से लुटाया जा रहा है। योजनाएं बनाते समय ना तो मौके का निरीक्षण किया जाता और न ही लोगों की जरूरत या सुविधा का आकलन किया जाता। केवल ठेकेदार को अनुचित लाभ पहुंचाने के नाम पर एक के बाद एक योजनाएं बनाकर उन्हें क्रियान्वित किया जा रहा है। लोगों द्वारा चुने गए प्रतिनिधि भी इस बंदरबांट का विरोध करने के बजाय अधिकारियों और ठेकेदार की मिलीभगत का हिस्सा बन गए हैं। इनेलो ने भी काफी कसमकस के बीच बड़ौदा उपचुनाव के लिए अपने प्रत्याशी का ऐलान कर दिया है। जोगिंदर सिंह मलिक को टिकट दिया गया है। अभय चौटाला ने जोगिंदर सिंह मलिक के नाम का ऐलान किया है। अब एक बार फिर बड़ौदा उपचुनाव में इनेलो की तरफ से मैदान में उतरेंगे। बता दें कि इनेलो ने साल 2019 को विधानसभा चुनाव में बड़ौदा में जोगिंदर सिंह मलिक को ही उम्मीदवार बनाया था। वहीं कपूर सिंह नरवाल निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर नामांकन पत्र दाखिल करेंगे। उनको महम के विधायक बलराज कुंडू ने अपना समर्थन दिया है। बता दें कि गुरुवार देर रात बीजेपी ने योगेश्वर दत्त को अपना प्रत्याशी बनाया था। बड़ौदा विधानसभा क्षेत्र के उपचुनाव के लिए नामांकन प्रक्रिया 9 अक्टूबर से शुरू हुई थी। आज नामांकन का आखिरी दिन है।
haryana के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने कहा है कि कोविड 19 के प्रसार का पता लगाने के लिए 19 व 20 अक्टूबर को प्रदेश भर में दूसरा सीरो सर्वे करवाया जाएगा। इस दौरान प्रत्येक जिले के ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों के 720 लोगों के सैंपल एकत्रित किए जाएंगे। विज ने इस दौरान राज्य में चलाए जाने वाले सीरो सर्वे के दूसरे दौर के अभियान की वर्चुअल शुरुआत की है, जिसमें रेवाड़ी, नूंह, यमुनानगर, रोहतक व अंबाला सहित अनेक जिलों के अधिकारियों ने ऑनलाइन भाग लिया। haryana में योगासनों को खेलों की सूची में शामिल करने की मिली स्वीकृति। विज ने कहा कि प्रदेश में इस समय पाँच सौ चौरानवे योग एवं व्यायामशालाएं स्थापित हो चुकी हैं। इसके अलावा अन्य पर निर्माण कार्य अंतिम चरण में चल रहा है। इसके साथ ही परिषद के अधिनियम तथा लोगों को भी शीघ्र ही स्वीकृति दे दी जाएगी। उन्होंने कहा कि haryana योग परिषद का नाम बदलकर haryana योग आयोग करने पर भी विचार किया जा रहा है। इसके साथ ही छब्बीस जनवरी और पंद्रह अगस्त पर राज्य के सभी सरकारी कार्यक्रमों में सूर्य नमस्कार आसन की प्रस्तुति करने पर भी विचार किया जाएगा। बिना वाहन की जांच किए प्रदूषण जांच का प्रमाण पत्र जारी करने वाले केंद्रों पर सख्ती बढ़ा दी गई है। परिवहन विभाग प्रदूषण जांच केंद्र की मशीन को कंप्यूटर से जोड़ दिया गया है। विभाग उन्हीं लोगों को प्रदूषण प्रमाण पत्र जारी करने की अनुमति देगा जो कंप्यूटर से वाहनों के प्रदूषण की जांच करेंगे और इसका डाटा ऑनलाइन उपलब्ध कराएंगे। ऑनलाइन प्रदूषण प्रमाण पत्र को ही विभाग मान्यता देगा और इसके बाद ही वाहन की फिटनेस एवं ट्रांसफर संबंधी अन्य कार्य होंगे। प्रदूषण प्रमाण पत्र के बिना वाहन की फिटनेस, ट्रांसफर एवं नवीनीकरण नहीं होता है। मेवात के नूंह जिले का किरोरी गांव haryana का ऐसा पहला गांव बन गया है जिसके हर घर के बाहर बेटी के नाम की अब नेम प्लेट है। इस गांव के हर घर की पहचान बेटी के नाम से होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की स्वामित्व योजना से प्रभावित होकर सेल्फी विद डॉटर फाउंडेशन ने यह अभियान शुरू किया है। आज सुबह घरों के बाहर बेटियों की नेम प्लेट लगाने का अभियान शुरू किया गया और पूरे दिन तब तक चलता रहा जब तक कि प्रत्येक घर के बाहर बेटियों की नेम प्लेट नहीं लग गई। सेल्फी विद डॉटर फाउंडेशन ने haryana के नूंह यानी मेवात जिले के तीन गाँव का चयन किया था, जिसमें हर घर के बाहर बेटियों की नेम प्लेट लगेगी। एक और प्रदेश सरकार किसान की धान व बाजरे की फसल का एक एक दाना खरीदने का दावा कर रही है, लेकिन दूसरी ओर सरकारी व्यवस्थाओं की कमी के चलते किसानों को दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर होना पड़ रहा है। किसानों को अपनी फसल बेचने के लिए सरकारी खरीद एजेंसियों के इंतजार में दिन रात बैठकर गुजारने को मजबूर होना पड़ रहा है। सरकारी खरीद एजेंसी अधिकारी हैं कि कभी फसल में नमी की बात कहकर तो कभी फसल साफ नहीं होने की बात कहकर किसानों को चलता कर देते हैं, जिसके कारण किसान अपनी फसल को निजी एजेंसियों को औने पौने रेटों पर बेचने को विवश है। रेलवे प्रशासन ने त्योहारों के सीजन को देखते हुए अपनी ओर से कवायद शुरू कर दी है ताकि दूर दराज से यात्री त्योहारों पर अपने घर आ जा सकें। रेलवे की ओर से कुछ स्पेशल ट्रेनों का संचालन किया गया है। अंबाला से होते हुए haryana पंजाब के लिए आवागमन होगा। वहीं कटरा स्पेशल का भी समय से संचालन होगा ताकि श्रद्धालु माता वैष्णो देवी के दर्शन कर सकें। श्री माता वैष्णो देवी कटरा वाराणसी साप्ताहिक सुपरफास्ट एक्सप्रेस स्पेशल का संचालन 25 अक्टूबर से ट्रेन संख्या शून्य चार छह एक दो संचालन होगा। यह ट्रेन हर रविवार को कटरा से साढ़े ग्यारह बजे रवाना होगी। अगले दिन ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पर वाराणसी पहुंचेगी।
वापसी में यह ट्रेन वाराणसी से हर मंगलवार को छह बजकर पैंतीस मिनट पर रवाना होगी और छह बजकर पचास मिनट पर कटरा पहुंचेगी। Udhampur, Jammu Tawi, Pathankot cantt, Jalandhar cantt, Ludhiana, Ambala cantt, Saharanpur, Moradabad, Bareilly, Lucknow और सुल्तानपुर स्टेशन पर ठहराव होगा।